हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे इस डॉट नेट कोर्स के अगले पार्ट में, जिसमें हम लोग Custom configuration को कैसे यूज़ करना है और कैसे इस पे आगे काम करना है ये सीखेंगे। दोस्तों, हम लोग ने इससे पहले एरर हैंडलिंग और डायग्नोस्टिक्स की बात करी थी। डायग्नोस्टिक्स से हमारा मतलब था कि डेवलपर मोड पे कैसे यूज़ करना है। पिछले पार्ट में मैंने आप सभी को बताया था कि इस error dot H T M L page को अगर किसी भी एरर के आने पे हम लोग कैसे डिप्लॉय करेंगे। डिप्लॉय से मेरा तात्पर्य है कि अगर कोई एरर या एक्सेप्शन आती है तो उस केस में हमें ये error dot H T M L page दिखाना है, तो उसको हम लोग कैसे करें। पर दोस्तों, हम लोग को कभी भी ये एक्सेप्शन हैंडलर को यूज़ करने से पहले हमारा जो डेवलपर मोड है इसको ऑन और ऑफ करना पड़ेगा। अपनी पर्सनल सेटिंग्स पे कॉन्फ़िगर करने पे ज़्यादा काम करने में आसानी होती है और इन्हीं कॉन्फ़िगरेशंस को हम कैसे बिल्डअप करेंगे और कैसे यूज़ करेंगे इसके बारे में आगे जानते हैं। दोस्तों, यहाँ पर मैं आपको बताना चाहूँगा कि माइक्रोसॉफ्ट हर कॉन्फ़िगरेशन को अपने टेम्पलेट में इनबिल्ट नहीं लाता है, इसलिए हम लोग को इसको अलग से अपने पैकेज में इंक्लूड करना पड़ेगा। कॉन्फ़िगरेशन को यूज़ करने से पहले हमारा सबसे पहला काम होता है कि उस कॉन्फ़िगरेशन का इंस्टेंस अपने पैकेज में इंक्लूड करें। जैसे ये मैंने आपको जैसे कि आप ये देख रहे हैं, var configuration equals to new, ये न्यू जो वेरिएबल है ये एक नया इंस्टेंस क्रिएट कर देगा इस ऑब्जेक्ट के लिए। ये पर्टिकुलर स्टेटमेंट असल में एक इंस्टेंस क्रिएट कर देगा कॉन्फ़िगरेशन बिल्डर ऑब्जेक्ट का। आप देख सकते हैं दोस्तों कि हमारा ये कॉन्फ़िगरेशन हमारे माइक्रोसॉफ्ट लाइब्रेरी में इंक्लूडेड नहीं है, तो इसको हम लोग को अलग से एक्सटर्नली इंक्लूड कराना पड़ेगा, जो कि Microsoft dot enterprise dot configuration namespace के अंतर्गत आएगा। जैसा कि मैंने पिछली वीडियो में बताया था कि इन्वायरमेंट वेरिएबल्स को हम लोग सेटअप कर सकते हैं। इन्वायरमेंट वेरिएबल्स जैसे डेवलपमेंट मोड हो गया, प्रोडक्शन मोड हो गया, और ये हमने ऐड इन्वायरमेंट वेरिएबल्स का ये जो स्टेटमेंट है ये लिख दिया है। ध्यान रहे यहाँ पे सेमीकोलन नहीं होगा, नहीं तो ये स्टेटमेंट यहीं ब्रेक हो जाएगा। इसमें हम लोग डॉट बिल्ड जो फंक्शन है इसका भी इस्तेमाल कर सकते हैं कुछ इस तरह। और अगर हम इसे डीबग मोड पे चलाएंगे तो और इंस्पेक्ट करेंगे तो हम लोग को ये पता चलेगा कि A S P net ने हमारे सभी कॉन्फ़िगरेशन को इस न्यू ऑब्जेक्ट जो हम लोग ने क्रिएट करा है, ये इंस्टेंस जो हम लोग ने क्रिएट करी है, इसमें रैप अप कर दिया है। तो दोस्तों, इसी के साथ हमने ये देखा कि कॉन्फ़िगरेशन जो बिल्डर है, कॉन्फ़िगरेशन बिल्डर से हम लोग कितनी एक्सटर्नल कॉन्फ़िगरेशंस को इंपोर्ट करा सकते हैं। और सबसे बड़ा फ़ायदा इस कॉन्फ़िगरेशन का ये होता है, डायनेमिकली जब भी हम पेज को चला रहे हों तब हम कॉन्फ़िगरेशन बदल सकते हैं। इसी के साथ कॉन्फ़िगरेशन और इसको कैसे यूज़ करना है ये हमने आज जाना है, और अगले पार्ट में हम कॉन्फ़िगरेशन सेटिंग्स को और कैसे अच्छे से यूज़ कर सकते हैं ये जानेंगे।